नमस्कार दोस्तों, मैं हूं vimal sir और आप देख रहे हैं CG JOB EDUCATION। साथियों, छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती से जुड़ा हुआ कुछ सवाल है जो आप में से बहुत साथियों के मन में है, जो कमेंट के माध्यम से हम तक पहुंचता है। सबसे पहला सवाल जो आप में से बहुत सारे साथियों का आ रहा है कि आचार संहिता कब तक। देखिए, प्रदेश में आप सभी जान रहे हैं 2023 है और छत्तीसगढ़ में विधानसभा चुनाव होने को है। सवाल बनता ही है सबके मन में, आखिर प्रदेश में आचार संहिता कब से लगेगी। तो मैं आपको बता दूं, आचार संहिता लगभग आपके 10 अक्टूबर के आसपास लग सकता है। जी हाँ साथियों, 10 अक्टूबर को आचार संहिता लग सकता है। नवंबर दिसंबर में आपका चुनाव होना है, ठीक है। शिक्षक भर्ती का क्या, देखिए हजारों के मन में ये भी सवाल है कि सर क्या चुनाव के पहले शिक्षक भर्ती हो पाएगी, क्या शिक्षक भर्ती आचार संहिता में रुक जाएंगी, ये सवाल है। देखिए, आचार संहिता लगने के बाद सभी भर्ती प्रक्रिया बाधित हो ही जाता है, ठीक है। इसमें दो मत की बात नहीं है भाई कि भर्ती प्रक्रिया उसमें होता क्या है, जो आपके रनिंग भर्ती है ना, उसमें अगर सरकार चाहे तो आपको पद स्थापना दे सकती है, लेकिन नई भर्ती बिल्कुल भी नहीं निकलती आचार संहिता में, ठीक है। तो नई भर्तियां पूरी तरीके से वो निकलती ही नहीं है, घोषणा भी हो चुकी हो तब भी नोटिफिकेशन जारी नहीं होता। अर्थात साथियों, भर्ती में थोड़ी सी बाधा जरूर आएगी जब आचार संहिता लग जाता है। चुनाव से पूर्व ज्वाइनिंग, देखिए जैसा कि अभी स्थिति निकलकर सामने आ रही है, आप सभी अवगत हैं। देखिए 14 जुलाई को आपके, अ, व्याख्याता का वेरिफिकेशन हो चुका, वेरिफिकेशन सॉरी इसमें काउंसलिंग हो चुका, लेकिन अभी तक उनकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। वेरिफिकेशन की प्रक्रिया भी, अ, रनिंग होने वाली है, चलने वाली है, ठीक है, लेकिन अभी तक इसका जो ज्वाइनिंग हुआ नहीं है। मान के चलो एक लिस्ट की ज्वाइनिंग देने में जो गवर्नमेंट है, जो विभाग है, 25 से 30 दिन अगर ले रहा है तो आप स्वयं अंदाजा लगा सकते हो कौन से, अ, तरीके से वो ज्वाइनिंग करेगी कि वो पूरा चुनाव से पहले कर पाएगी। मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगता है। ऐसा क्यों? कम से कम व्याख्याता में साथियों आपके 3 लिस्ट निकलेंगे, ये फॉर श्योर बात है। वैसे ही आपके कम से कम शिक्षक में 3 लिस्ट निकलेंगे ही, ठीक वैसे ही आपके सहायक शिक्षक में 3 लिस्ट निकलेंगे ही। यदि इन तीनों लिस्टों को तीन-तीन महीने के हिसाब से भी बांटा जाए, अगर इसको बीस-बीस, देखिए बीस-बीस दिन के भी हिसाब से अगर बांटा जाए तो दो-दो महीने के समय एक-एक वर्ग को लग जाता है। जी हाँ साथियों, दो-दो माह यदि व्याख्याता का 2 माह में वो किया, शिक्षक का 2 माह में किया, सहायक शिक्षक के 2 माह में किया, इस तरीके से यदि वो प्रक्रिया अपनाएगा तो भाई आपको 6 माह तो ऐसे ही लगेगा। और मैं जैसा मैं सोच पा रहा हूं, जैसा मैं देख पा रहा हूं, अनुभव कर पा रहा हूं, मुझे यही लगता है साथियों कि 4 से 5 माह तो लगेगा ही ज्वाइनिंग देने में।
और आज अगस्त लगने को है एक दो दिन में, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर हमारे पास सिर्फ तीन ही माह है, वो भी तीसरा माह अर्थात जो अक्टूबर है उसमें आचार संहिता लगेगी, प्रभावित होगा। ठीक है, कहने का तात्पर्य है केवल दो से तीन माह का ही समय हमारे पास है। यदि सरकार चाही चाहेगी तो जल्दी तो कर सकती है, लेकिन बेहद मुश्किल है साथियों। एक लिस्ट के लिए काउंसलिंग करना, काउंसलिंग के बाद में वेरिफिकेशन की डेट निकालना, वेरिफिकेशन करना, वेरिफिकेशन के बाद में पात्र पात्र सूची जारी करना, पात्र पात्र सूची जारी करने के बाद पद स्थापना सूची जारी करना, पोस्टिंग देना, इन तमाम प्रक्रियाओं को यदि हम सोचें तो एक एक लिस्ट की पोस्टिंग देने में एक माह का समय लग जाता है। जी हाँ, इस हिसाब से यदि आप अंदाजा लगाओ तो शासन किसी भी शर्त पर तीन माह में सभी पदों की अर्थात बारह हजार चार सौ नवासी कुल पदों की भर्ती बेहद मुश्किल है हो पाना। ठीक है, ये एक सामान्य वार्तालाप है साथियों, और आप स्वयं अंदाजा लगा भी सकते हो। आप स्वयं सोचिए इस बात को। मैं जो अनुभव 2019 में हुआ है उसी अनुभव के आधार पर मैं इस भर्ती को ले रहा हूं और ये हो ही रहा है। आप व्याख्याता फर्स्ट लिस्ट का देख चुके हो, पिछला ही अनुभव इसमें भी वही चीजें हो रही है जो पिछली बार हुआ था। अर्थात एक लिस्ट को निकालने, वेरिफिकेशन, काउंसलिंग, पात्र पात्र सूची, फाइनल जो अलॉटमेंट सूची, पदस्थापना सूची, तमाम सूचियों की बात करूं तो एक लिस्ट को एक माह तक का समय लग रहा है। इस हिसाब से चुनाव तक पूरी भर्ती प्रक्रिया कंप्लीट हो पाना मुश्किल लगता है। फिलहाल साथियों आई होप शासन भी जल्दी करे और जल्द से जल्द भर्ती प्रक्रिया को पूरी करे, सभी साथियों को, सभी चयनितों को जल्द से जल्द जो है नियुक्ति प्रदान करे, यही आशा है, यही विश्वास है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जो साथी नए हैं भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।